दोस्तों, शुरुआत से ही भारत की सबसे बड़ी कमजोरी रही है कि भारत हमेशा डिफेंसिव रहा है। कभी भी भारत किसी दूसरे देश के प्रति एग्रेसिव मोड में नहीं हुआ है, जिसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज हम लोगों को ये मिलता है कि कभी हम लोग अफ़गानिस्तान से लेकर जम्मू कश्मीर तक हुआ करते थे, बांग्लादेश भी हमारे देश में था, पाकिस्तान भी हमारा था, तो ये सारी ज़मीन हमारी होते हुए भी चूँकि हम लोग हमेशा डिफेंसिव मोड पे रहे, इस वजह से हमको हमेशा समय दर समय ज़मीन का लॉस होता रहा है, भारत के टुकड़े होते रहे। इसी प्रकार से अभी भारत और चाइना के बीच में जो अभी मुद्दा चल रहा है, मतलब चाइना जो है ये भारत में बहुत तेज़ी से अंदर की तरफ जो आता जा रहा है, यहाँ पर भी अगर हम डिफेंसिव अप्रोच रखेंगे तो बिल्कुल समझ लीजिए कि ये बिल्कुल वैसा होगा जिस तरीके से चाइना ने तिब्बत को अपना हिस्सा बना लिया है, उसी प्रकार से ये यहाँ पर भी आ जाएगा। अब वो वक्त आ चुका है कि भारत को भी एग्रेसिव मोड में आगे बढ़ना चाहिए। आप लोग इसके बारे में क्या सोचते हो कमेंट करके ज़रूर बताना। यहाँ पर दोस्तों एक क्वेश्चन कर रहे हैं, क्वेश्चन यहाँ पर यह कर रहे हैं कि हाल ही में भारत के पड़ोसी देश चाइना ने एक अनमैन्ड ड्रोन डेवलप किया है और ये जो ड्रोन है इसकी खास बात ये है कि ये उनका पहला हेलीकॉप्टर ड्रोन है। इसका शेप जो है ये बिल्कुल हेलीकॉप्टर की तरीके आपको दिख रहा है, इसमें कोई भी मैन नहीं है, अनमैन्ड हेलीकॉप्टर ड्रोन है। और इसकी तैनाती वो तिब्बत और भारत का जो बॉर्डर पड़ता है वहाँ पर वो इसकी तैनाती करने वाला है। तो इसका देखो नाम भी आपको बताऊंगा, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वो समझते हैं। क्वेश्चन बना है कि हाल ही में निम्नलिखित में से किस देश ने अपने पहले मानव रहित ड्रोन हेलीकॉप्टर का परीक्षण किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, China. China इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत का पड़ोसी देश और भारत का सबसे बड़ा दुश्मन देश चाइना, ठीक है, उसने अपना पहला मानव रहित ड्रोन हेलीकॉप्टर का सफल परीक्षण कर लिया है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएंगे। साथ ही साथ में इसका एक फ़ोटो देख लेंगे। अब ये जो ड्रोन हेलीकॉप्टर है जो कि चाइना का पहला ड्रोन हेलीकॉप्टर है, इसका नाम आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो इसका नाम है, देखो लिखा है यहाँ पर, लोग बैनर लिए खड़े भी हैं, इसका मैं जूम कर लेता हूँ। इसमें देखो लिखा है A R five zero zero C, ये इसका पूरा नाम है इस हेलीकॉप्टर का जो कि ड्रोन कैपेबल क्षमता वाला है, ठीक है। इसका नाम आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें देखो लिखा है A R five double zero C, ये इसका नाम रखा गया है और इसको चाइना देश ने डेवलप किया है, जिसको ये ल-, ची-, चीन का जो लद्दाख क्षेत्र है, चीन का जो तिब्बत क्षेत्र है, वहाँ पर ये इसको अपॉइंट करेगा। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
दोस्तों, अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में चर्चा में चल रहे भारतीय विवाद समाधान केंद्र, जिसका नाम है आईडीआरसी, का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? हाल ही में इसका उद्घाटन किया गया है एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से, जिसमें कि इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसका जो हेडक्वार्टर है ये नई दिल्ली में स्थित है। अब इस सेंटर पर क्या किया जाएगा? जैसा कि इसका नाम आपको दिख रहा है, ये भारतीय विवाद समाधान यानी कि किसी भी प्रकार का जो विवाद होता है उसके डिसीजंस को लेकर, मतलब किस तरीके से उसका निर्णय किया जाएगा, इसके लिए इस सेंटर को खोला गया है, जो कि वर्चुअली हो सकता है इसको ऑनलाइन तरीके से ये वर्क करेगा। तो नई दिल्ली इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें देख सकते हो लिखा है इंडिया डिस्प्यूट रेजोल्यूशन सेंटर। किसी भी प्रकार के डिस्प्यूट को सॉल्व करने के लिए इस पहल की शुरुआत करी गई है और इसका राइट आंसर हो जाएगा नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इसका उद्घाटन किया गया है। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस संगठन ने payroll reporting in India an employment perspective March 2020 नाम से एक रिपोर्ट को जारी किया है। देखो, रिपोर्ट्स को लेकर बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, रिपोर्ट के अंदर क्या चीज़ें हैं ये चीज़ें भी पूछी जाती हैं, लेकिन आजकल जो एग्ज़ाम का पैटर्न चल रहा है उसमें सबसे ज़्यादा ये पूछा जाता है कि ये ऐसी ऐसी एक रिपोर्ट जारी करी गई है, उसको किस इंस्टीट्यूट के द्वारा डेवलप किया गया है। हालाँकि ऐसा यूपीएससी में भी देखा गया है कि वहाँ पर भी छोटे-छोटे जो क्वेश्चंस होते हैं वन लाइनर फॉर्म में, उसमें भी इस प्रकार इस प्रकार के क्वेश्चन पूछ लेता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय। राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के द्वारा इस रिपोर्ट को डेवलप किया गया है। ठीक है, इसमें यहाँ पर देख सकते हैं इसके बारे में और भी चीज़ें दे रखी हैं। दोस्तों, जब से दुनिया के कई देशों में लॉकडाउन लगा था उसके बाद से वीडियो कॉलिंग का जो ऑप्शन है ये बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा था। मतलब लोगों को मीटिंग अटेंड करनी है तो वीडियो कॉल करना है, लोगों को एक दूसरे से बात करनी है तो भी उनको वीडियो कॉल करना है। तो यहाँ पर वीडियो कॉल एक इम्पॉर्टेंट ऑप्शन बन गया था, जिसके लिए आ, कह सकते हो जो एक जूम नाम का ऐप है वो बहुत ज़्यादा वायरल हो गया था, अचानक से बहुत ज़्यादा यूज़र्स उस पर बढ़ गए थे। इसी प्रकार से फेसबुक ने भी इस चीज़ को देखते हुए एक एप्लीकेशन लॉन्च किया था जिसका नाम था फेसबुक मैसेंजर ऐप, जिसमें इसने क्या किया था मैं आपको दिखा देता हूँ। फेसबुक मैसेंजर रूम था, इसके इसके माध्यम से भी लोग वीडियो कॉल जो है वो कर सक रहे थे। अभी देखो एक और एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है, उस पर बनेगा क्वेश्चन। क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा कि हाल ही में ऑडियो कॉलिंग ऐप जिसका नाम है कैचअप किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा हाल ही में ऑडियो कॉलिंग ऐप फेसबुक के द्वारा लॉन्च किया गया है। वीडियो वाला पहले लॉन्च कर दिया था, ठीक है, ये ऑडियो एप्लीकेशन है, ठीक है, तो इसका नाम अच्छे से याद रखना, क्योंकि फेसबुक की ऐप है इस वजह से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है कि फेसबुक के द्वारा एक ऑडियो कॉलिंग ऐप जिसका नाम है कैच अप इसको लॉन्च किया गया है। इसका मैं आपको एक फ़ोटो दिखा देता हूँ, आपको ये प्ले स्टोर पर भी मिल जाएगा। तो दोस्तों इसका आप अपीयरेंस देख सकते हैं, इसमें देखो लिखा है कैचअप, तो इसका अपीयरेंस आपको दिख रहा होगा। इस तरीके से इसका ऐप का अपीयरेंस है जिसमें कि आप ऑडियो कॉल कर सकते हैं इस ऐप के माध्यम से और इन्जॉय कर सकते हैं। इस ऐप की खासियत क्या है? इस ऐप की खासियत यह है कि आप एक बार में आठ लोगों के साथ में ऑडियो कॉल कर सकते हैं। आपका दोस्त है, आपका फ्रेंड सर्किल है, आपके ऑफिस के एम्प्लॉय हैं, आप उन सभी के साथ में, अगर आपके एरिया में नेटवर्क थोड़ा इशू है, नेटवर्क अच्छा नहीं आता है, तो क्योंकि वीडियो कॉल में क्या होता है कि बहुत ज़्यादा नेट की आवश्यकता पड़ती है, अच्छी स्पीड होनी चाहिए। इसके बावजूद अगर आपके एरिया में नेट अच्छा नहीं है तो आप आठ लोगों के साथ में ऑडियो कॉल कर सकते हैं। इसको एक बार ट्राई करके आप लोग भी देखिएगा। तो कैचअप नाम से ये ऐप है जिसको फेसबुक ने लॉन्च किया है। अगर आपसे ये पूछे कि फेसबुक ने वीडियो कॉल के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया था, तो आंसर हो जाएगा फेसबुक मैसेंजर रूम्स। इस नाम से एक ऐप को लॉन्च किया था जिसमें कि आप आ, कह सकते हो वीडियो कॉल कर सकते हो। पचास लोगों को वीडियो कॉल करने की अनुमति वहां पर दी जाती है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर बनेगा कि New York intellectual property association ने इन्वेंटर ऑफ द ईयर पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो आपसे घुमा फिरा कर नहीं, सीधे तरीके से यह भी पूछा जा सकता है कि हाल ही में inventor of the year award 2020 किसे प्रदान किया गया है? तो ये प्रदान किया गया है डॉक्टर राजीव जोशी को। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, डॉक्टर राजीव जोशी को inventor of the year award 2020 प्रदान किया गया है। एक प्रश्न यहाँ पर यह भी बन सकता है कि इनको ये अवार्ड क्यों दिया गया है और किसके द्वारा दिया गया है। तो ये अवार्ड इनको दिया गया है New York intellectual property association के द्वारा इनको ये अवार्ड दिया गया है। और क्यों दिया गया है उसके पीछे का कारण ये है कि डॉक्टर राजीव जोशी का इलेक्ट्रॉनिक्स के प्रति, इलेक्ट्रॉनिक्स के क्षेत्र में, साथ ही साथ में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के क्षेत्र में इन्होंने बहुत ज़्यादा रिसर्च करी है, बहुत ज़्यादा कह सकते हो आविष्कार किए हैं, जिसको देखते हुए इनको inventor of the year award से सम्मानित किया गया है। किसको? भारत के डॉक्टर राजीव जोशी को। ठीक है, आप इनका फोटो देख सकते हैं जिनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अब इन्होंने बहुत सारे आविष्कार किए हैं जिसमें कि 250 से ज़्यादा तो इन्होंने पेटेंट ही दर्ज करा रखे हैं, जिसको देखते हुए इनका इस योगदान को, कंट्रीब्यूशन को देखते हुए इनको इन्वेंटर ऑफ द ईयर 2020 के अवार्ड से सम्मानित किया गया है। दोस्तों खतरा दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। जैसा कि आपको पता है कोरोना वायरस आया था, उसके बाद में आ, अभी रिसेंट में आपने देखा होगा टिड्डियों का आतंक हो गया है। टिड्डी जो है ये भारत में घुस चुके हैं। उसके अलावा एक घटना पड़ी थी कि मैग्नेटिक फील्ड अर्थ का कम होता जा रहा है। उसके बाद में नासा ने अनाउंस किया था कि उन्होंने पैरेलल यूनिवर्स की खोज करी है। तो ऐसे बहुत सारी घटना हो रही है, उनमें से एक और घटना मैं आपको बताना चाहता हूँ। क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा।
कि हाल ही में किस महासागर में टेक्टोनिक प्लेट्स टेक्टोनिक प्लेट्स टूटने की जानकारी वैज्ञानिकों ने दी है। तो अभी साइंटिस्ट लोग रिसर्च कर रहे थे और उनको ये पता चला है कि हिंद महासागर के नीचे जो प्लेट्स होती हैं, आपको पता होगा पृथ्वी हमारी जो है ये कई लेयर्स में बनी होती है, कोर से चलती है और कई लेयर्स में ये बनी होती है। जिस प्रकार से हम लोग सैंडविच बनाते हैं, एक लेयर, दो लेयर, तीन लेयर, चार लेयर, इसी प्रकार से ये पृथ्वी का निर्माण होता है। उसी में से एक प्लेट होती है टेक्टोनिक प्लेट्स। तो जाहिर सी बात है कि अगर टेक्टोनिक प्लेट्स जो होगी उसके टूटने, टूट, अगर वो टूटेगी तो जाहिर सी बात है कि हमारी पृथ्वी की सतह पर भी उसका इफेक्ट देखने को मिलेगा। और एक छोटी सी घटना जो मतलब जो बहुत छोटे लेवल पर वहाँ पर होती होगी, उसका रिजल्ट ये हो सकता है कि भारत में बड़ा सा भूकंप आ जाए, इस दुनिया में बड़ा सा भूकंप आ जाए, ऐसा भी हो सकता है। तो ये जो टेक्टोनिक प्लेट्स है, आपको बता देता हूँ कि ये इंडियन ओशियन, हिंद महासागर के क्षेत्र में ऐसी घटना हो रही है। मतलब अपना भारत और ऑस्ट्रेलिया से लेकर ये जो पूरा पोर्शन है यहाँ पर ये हो रही है। और इस प्लेट को इंडियो इंडो ऑस्ट्रेलिया प्लेट के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि भारत और ऑस्ट्रेलिया उसी क्षेत्र में स्थित है। इस वजह से इसको Bharat Australian Capricorn tectonic plates के रूप में भी जाना जाता है। ठीक है, आगे चलते हैं। इसके बाद में अगला क्वेश्चन दोस्तों बनेगा कि अभी हाल ही में एक खुशखबरी आई है, मतलब जो ऑनलाइन एग्ज़ाम कंडक्ट किया जा रहा था, इसमें बहुत, जैसे बहुत ज़्यादा डिस्क्रिप्टिव पेपर है, तो ऑनलाइन एग्ज़ाम को एक अलग तरीके से ऑर्गेनाइज़ करने, एक और ज़्यादा सेफ तरीके से ऑर्गेनाइज़ करने के लिए अभी एक सिस्टम डेवलप किया गया है। तो क्वेश्चन बनेगा हाल ही में किस आईआईटी ने वी बॉक्स प्रणाली, वी बॉक्स प्रणाली का इस्तेमाल करके ऑनलाइन परीक्षा के लिए एक नई प्रणाली विकसित की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आईआईटी भुवनेश्वर। आईआईटी भुवनेश्वर इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो option number D will be the right answer. तो ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पर ये पेन थोड़ा सा आज नहीं चल रहा है, आईआईटी भुवनेश्वर इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, मैं एक बार इसको ट्राई कर लेता हूँ। ठीक है, कभी-कभी ये दिक्कत देने लगता है, चलिए कोई बात नहीं, मैं इसको हैंड से ही कर लेता हूँ आज। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए आईआईटी भुवनेश्वर के द्वारा ही इस वी बॉक्स नाम के मेथड से बनाया हुआ एक ऑनलाइन परीक्षा का जो सिस्टम है वो तैयार किया गया है। इसकी खास बात यह है कि अभी तक अवेलेबल जितने भी ऑनलाइन एग्ज़ाम देने का जो प्रोसेस बना हुआ था उसमें ये सबसे ज़्यादा सिक्योर है। और इसमें क्या होगा, एक वर्चुअल क्लासरूम टाइप का बन जाता है, वर्चुअल इन्विजिलेटर भी बन जाएगा जो आप आपके ऊपर नज़र रखेगा। तो इस प्रकार से इस प्रोग्राम को तैयार किया गया है कि ऑनलाइन एग्ज़ाम और भी सेफ तरीके से ऑर्गेनाइज किया जा सके।
इसके बाद में अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस आईआईटी ने मैग्नीशियम का एक नया एलॉय, ठीक है, मैग्नीशियम का अब तक नहीं पता था, एक नए तरीके का एलॉय डेवलप किया है, जिसका जो इस्तेमाल है वो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में स्टील, एल्यूमिनियम के स्थान पर किया जा सकता है। मतलब ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में जो काम स्टील कर रही थी, जो चीज़ एल्यूमिनियम का इस्तेमाल किया जा रहा था, उसका जो जगह है उसको रिप्लेस कर दिया जाएगा। मैग्नीशियम का एक नया एलॉय जो है ये बना दिया गया है। तो ये बनाया है आईआईटी मद्रास के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। आईआईटी मद्रास के द्वारा इस एलॉय को डेवलप किया गया है, जिसमें कि कार के अंदर या ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में जहां पर भी स्टील और एल्यूमिनियम का इस्तेमाल हो रहा था, वहां पर इस पहले से सस्ते और उससे भी ज़्यादा मजबूत एल मैग्नीशियम के इस एलॉय को इस्तेमाल किया जा सकता है। इसको डेवलप किया है आईआईटी मद्रास के द्वारा, जिसने कि यूनिवर्सिटी ऑफ नॉर्थ टेक्सास और यूएस आर्मी रिसर्च लेबोरेटरी के साथ में मिलकर इस मेटल को तैयार किया है। सॉरी, इस अलॉय को इन लोगों ने मिलकर बनाया है। आगे चलते हैं। क्वेश्चन है कि किस गैस एजेंसी ने हाल ही में कोविड 19 की वजह से हो रही दिक्कतों को देखते हुए व्हाट्सएप से रसोई गैस बुकिंग सुविधा को शुरू कर दिया है? तो बीपीसीएल, हाल ही में भारत पेट्रोलियम वाला बीपीसीएल ने एक नई सुविधा शुरू करी है, जिसके माध्यम से अब आप घर बैठे ही व्हाट्सएप के माध्यम से अपना सिलेंडर बुक कर सकते हैं। ठीक है, आप इसका फ़ोटो देख सकते हैं। इसमें आपको बता देता हूँ कि ये जो बीपीसीएल है ये भारत गैस नाम से अपने सिलेंडर को वितरित करता है। अब आप व्हाट्सएप के माध्यम से ही इसमें बुक कर सकते हैं। इसमें खास बात यह है कि आपका रजिस्टर्ड नंबर वाला व्हाट्सएप चालू होना चाहिए। बाकी जो इसका प्रोसीजर है ये आप गूगल पर सर्च करके अपना सिलेंडर घर बैठे व्हाट्सएप के माध्यम से कर सकते हैं। इसके लिए एक हेल्पलाइन नंबर है जिसको आप सभी लोग भी लिख लीजिएगा, जिसके घर में भारत गैस का सिलेंडर आता है। बार बार आपको परेशान नहीं होना पड़ेगा। मतलब कम से कम आपके जो ये चीज़ें बताता हूँ मैं आप लोगों को, इसको इस्तेमाल किया करो भाई। घर में कोई तो आपकी तारीफ़ करेगा कि पूरे दिन आप लोग पढ़ते रहते हो, कुछ तो घर के काम आओ। तो ये जो नंबर है one eight double zero double two four three double four. अक्सर आपने सुना होगा जो लोग पढ़ाई करते हैं उनको घर से ताने बहुत मारे जाते हैं कि तुम पूरे दिन पढ़ते रहते हो, तुम किसी काम के नहीं हो, कोई काम नहीं करते हो, घर के काम नहीं करते हो, सब्जी लेने नहीं जाते हो, सिलेंडर लेने नहीं जाते हो। तो कम से कम कभी-कभी मौके पे अगर सही चीज़ें मिला करें तो उसको इस्तेमाल किया करो, उसका यूज़ करना सिखाया करो दूसरों को, घर वालों को, तो उनको भी लगेगा कि चलो यार आप कुछ अलग कर रहे हो।
ठीक है, आगे चलते हैं। इसके अलावा देखो अगला क्वेश्चन बना है कि हाल ही में माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई नापने के लिए किस देश की टीम उसकी चोटी पर पहुँच चुकी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चाइना, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। इससे पहले नेपाल ने माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई को मेज़र किया था। इसके बाद में चाइना देश ने, जो चाइना देश की टीम है ये और भी एक्यूरेट तरीके से इसका पता लगाने के लिए अभी अपनी एक टीम उसने वहाँ पर भेजी है जो कि वहाँ पर पहुँच चुकी है। आप देख सकते हैं उसकी टीम यहाँ पर दिख रही है, क्योंकि चाइना के पास में बहुत ज़्यादा पैसा और लेटेस्ट इक्विपमेंट्स हैं, इस वजह से ये बहुत अच्छे तरीके से, प्रिसाइज तरीके से इसकी ऊंचाई को नाप सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये टीम के द्वारा काम यहाँ पर चल रहा है। तो यहाँ पर ये इसका फ़ोटो भी आप देख सकते हैं। इनके द्वारा जो हाइट अभी मेज़र करी गई है वो एग्जैक्ट कितनी है, अगर आपको किसी को पता है तो वो कमेंट में लिख सकता है। साथ ही साथ में इसके बारे में मैं आपको कल बताऊंगा। आपको बताना चाहूँगा माउंट एवरेस्ट कहाँ पर स्थित है। आप इस नेपाल के एरिया को देखेंगे तो नेपाल के मैप में ये जो माउंट एवरेस्ट है इसका लोकेशन आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। चाइना से भी जो इस माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करते हैं वो लोग ज़्यादातर लोग इस तरफ से, यानी कि तिब्बत की तरफ से, जहाँ से ये आसान पड़ता है, सबसे ज़्यादा आसान ये तिब्बत की साइड से पड़ता है, इस वजह से वहीं से ये लोग इस पर चढ़ना शुरू करते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। अब शुरू करते हैं आज के करंट अफेयर्स का रिवीजन। रूल ये होता है कि मैं आपसे क्वेश्चन पूछता जाऊंगा, आप एक एक क्वेश्चन का आंसर देते जाओगे, एक साथ सभी क्वेश्चन का आंसर नहीं दोगे क्योंकि वो कमेंट में पढ़ नहीं सकता। एक एक क्वेश्चन पढ़ने में मज़ा भी आएगा। क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश ने पहले मानव रहित ड्रोन हेलीकॉप्टर का परीक्षण किया है? जल्दी से इसका आंसर लिखिए और कमेंट बॉक्स में लिखकर भेज दीजिए। तो चाइना इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में है कि हाल ही में चर्चा में चल रहे भारतीय विवाद संसाधन केंद्र आईडीआरसी का कार्यालय कहाँ पर स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा नई दिल्ली। ठीक है, इसके बाद में payroll reporting in India and employment perspective March 2020 report किसके द्वारा लॉन्च करी गई है? तो भारतीय राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों एक ऑडियो कॉलिंग ऐप है जिसका नाम है कैचअप, ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? आंसर अपना कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें जल्दी से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसको फेसबुक के द्वारा लॉन्च किया गया है। इसके बाद में आप देख सकते हैं इन्वेस्टर ऑफ द ईयर पुरस्कार, investor of the year award हाल ही में किसे प्रदान किया गया है? तो इसका राइट आंसर लिखकर भेज दीजिए, डॉक्टर राजीव जोशी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं।
इसके बाद में है कि हाल ही में टेक्टोनिक प्लेट्स टूटने की जानकारी कहाँ के वैज्ञानिकों ने दी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हिंद महासागर, ठीक है। किस आईआईटी ने वी बॉक्स नाम का एक प्रोसेस डेवलप किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आईआईटी भुवनेश्वर। इसके बाद में है किस आईआईटी ने मैग्नीशियम का एक एलॉय डेवलप किया है? आईआईटी मद्रास, ठीक है। कोविड नाइन्टीन की वजह से किस गैस एजेंसी ने व्हाट्सएप पर रसोई बुकिंग सुविधा शुरू करी है? अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लिखकर भेज दीजिए। बीपीसीएल, ठीक है। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई नापने के लिए किस देश की टीम इसकी ऊंचाई पर पहुंच चुकी है? तो चाइना देश है जो कि परेशान है, हर समय कुछ ना कुछ करते रहता है, वही उसी ने ऐसा किया है। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसको तहे दिल से लाइक करना ना भूलें। Thank you for watching this video. इस वीडियो को जितने ज़्यादा दोस्तों के साथ में भेज सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, उनके साथ में शेयर करना ना भूलें।